अस्सलाम वालेकुम, welcome to raiqakazaika। आज हम आपके साथ chonge की रेसिपी शेयर करने वाले हैं। आप इसे Meethe chonge या फिर मीठी रोटी भी बोल सकते हैं। ये स्पेशली muharram में बनाए जाते हैं और इन्हें बनाने के लिए दो से तीन चीज़ों की ज़रूरत होती है और बहुत ही ईज़िली बन जाते हैं। इन्हें आप फ्रिज में कई दिनों तक स्टोर भी कर सकते हैं और ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं बनाना। सबसे पहले हम आटा लगाएंगे। इसके लिए एक कप मैदा लेंगे और उसमें एक बड़ा चम्मच भर के हम देसी घी डालेंगे। घी को मैदे के साथ अच्छे से मिक्स कर देना है, मोयन लगा देना है इसका। और जब घी मैदे में पूरी तरह से मिल जाएगा फिर हम इसमें थोड़ा-थोड़ा दूध डालकर इसका एक डो तैयार करेंगे। डो को अभी बहुत ज़्यादा मसलने की ज़रूरत नहीं है, बस इसे नॉर्मली इस तरह से तैयार करके हम पाँच मिनट के लिए ढककर रख देंगे रेस्ट के लिए। और तब तक हम अपनी चाशनी तैयार कर लेंगे। चाशनी के लिए एक कप चीनी लेंगे। जिस कप से चीनी लें उसी ही का आधा शुगर की आधी क्वांटिटी में हमें पानी डालना है और शुगर को, चीनी को घुलने तक हम मीडियम फ्लेम पर पकने देंगे। और जब चीनी घुल जाएगी फिर हम इसमें कुटी हुई दो हरी इलायची और कुछ धागे केसर की भी डाल देंगे, इससे अच्छा सा फ्लेवर आ जाता है। और उसके बाद हम इसे चार से पाँच मिनट के लिए शुगर सिरप को, चाशनी को लो फ्लेम पर पकाएंगे। जब चाशनी थिक हो जाएगी इस तरह से आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी। हमें एक तार से थोड़ी सी थिक चाशनी चाहिए है इस तरह से। फिर हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे और चाशनी बिल्कुल रेडी है। अब हम पाँच मिनट के बाद आटे को अब मसलेंगे थोड़ी देर के लिए और एक चिकना सा और थोड़ा सा टाइट हमें डो बनाना है इसका। नॉर्मल आटे से थोड़ा सा हमें इसे हार्ड रखना है। और इस तरह से देखिए कितना चिकना हो गया। आप जब भी रोटी पूड़ी या फिर रोटी के लिए आटा बनाएं तो बस उसे इस तरह से सान कर रख दें थोड़ी देर के लिए और उसके बाद मसले बहुत ही जल्दी सॉफ्ट हो जाता है, ज़्यादा मसलने की ज़रूरत नहीं पड़ती। और यहाँ पर पेड़े बना लेंगे हम इस तरह से, मीडियम साइज़ के बनाए हैं, आपको बड़े बनाने हो तो आप बड़े भी बना सकते हैं। उसके बाद थोड़ा सा आटा डस्ट करेंगे और एक पतली सी रोटी बेलनी है, बिल्कुल पतली, ज़्यादा मोटी ना रखें वरना अच्छे से रोटी सेक नहीं पाएगी और कच्चे कच्चे से लगेंगे इसे। बस इस तरह से हमें बिल्कुल पतली सी रोटियां सारी बना लेनी हैं और बनाने के बाद इन्हें हम सेकेंगे। यहाँ पे मैं आपको तीन तरीके बताऊंगी, आपको जो भी अच्छा लगे आप उस तरह से इसे बना सकते हैं। पहला ये कि हम इसे तवे पर ही इस तरह से हमें उलट पलट कर गोल्डन कलर आने तक, थोड़ा सा क्रिस्प होने तक इस तरह से कपड़े से दबाकर हमें दोनों साइड से सेकना है। और आप देख सकते हैं इस तरह से जब कलर आ जाएगा और ये थोड़ा सा क्रिस्पी भी हो जाएगी, फिर उसके बाद हम इसे गर्म जब होगी चपाती उसी समय हमें इसमें घी लगाकर रख देना है। गर्म में आप घी लगाएंगे तो ये अच्छे से घी को एब्जॉर्ब कर लेगा। और उसके बाद अब दूसरा तरीका ये है कि हम इसे हाफ कुक तवे पर करेंगे और फिर इसे हम फ्लेम पर इस तरह से जैसे रोटी सेकते हैं उस तरह से हमें सेक लेना है। और सेम मेथड, बस जब रोटी गर्म हो तब हम इसमें घी लगाकर रख देना है। और तीसरा तरीका ये है कि आप इसे तवे पर जिस तरह से पराठा बनाया जाता है उस तरह से बनाएंगे। तवे पर ही हम इसे घी लगाकर अच्छा सा गोल्डन कलर आने तक क्रिस्पी इसे सेकना है। और जब ये दोनों साइड से इस तरह से क्रिस्पी हो जाएगा और कलर भी अच्छा आ जाएगा, बस इसे हमें निकाल लेना है। और यहाँ पर हमारी सारी चपाती बनकर तैयार हो गई हैं। और इस तरह बनाने के बाद अब हम इसे शुगर सिरप में डिप करेंगे। अगर शुगर सिरप ठंडी हो गई हो, चाशनी जम गई हो, तो इसे थोड़ा सा फ्लेम पर रख दें। जब ये मेल्ट हो जाए इस तरह से, फिर हमें इसमें एक इस तरह से डालकर हमें डिप करना है। इसे हमें ये डुबोकर छोड़ना नहीं है, बस इस तरह से उलट पलट कर दोनों साइड से चाशनी लगानी है। और उसके बाद इस तरह से टांग कर जितनी एक्स्ट्रा चाशनी होगी वो निकल जाएगी। और निकालने के बाद इसको हम एक प्लेट पर रख देंगे। बस इसी तरह सारी रोटियों को हम चाशनी में लगा लेंगे। अगर आपको रेसिपी पसंद आई हो तो उसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मैं आपके साथ इसी तरह रेसिपी शेयर करती रहूँ। और चाशनी में डिप करने के बाद चपातियों को हम इस तरह से यहाँ पर गरी का बुरादा मैंने स्टफ़ किया है। आप चाहें तो इसमें सूखे मेवे भी ये क्रश करके ऐड कर सकते हैं या फिर रोस्ट किया हुआ मावा भी ऐड कर सकते हैं, दोनों का टेस्ट अच्छा लगेगा। और इस तरह से ऊपर से भी हम इसे थोड़ा सा हाँ कोकोनट पाउडर डालेंगे और इसे दो घंटे के लिए फ्रिज में ठंडा होने के लिए रख देंगे। ठंडा होने के बाद ये बहुत ही खस्ता हो जाते हैं और सर्व करने के लिए बिल्कुल रेडी हैं।